नमस्कार दोस्तों आईए हम लोग डेली करेंट न्यूज के संदर में जो की दा हिंदू का एडिटोरियल न्यूज है वह है की मुख्य रूप से भारती अर्थ व्यवस्था की तृतियक छेत्र की यानि सेवा छेत्र के संदर में क्या चर्चा है उस पर बात करते हैं यानि की अर्थ व्यवस्था की जो तृतियक छेत्र है तृतियक जिसे हम लोग सेवा छेत्र करते हैं इस सेवा छेत्र के संदर्व में अभी जो सरकार का आम बजट रहा उस आम बजट से पहले सरकार का जो आर्थिक सर्विच्छण है उस आर्थिक सर्वेच्छड में सरकार के द्वारा क्या पहलू किया गया, सिवा छत्र के बारे में क्या कहा गया है, उसी पर हम लोग चर्चा करेंगे केंद्रिय बित्य एवं कार्पुरेट कार्यमंत्री द्वारा जोके निर्मला सितारमर जी हैं, द्वारा हालही में प्रस्तुत आर्थिक सर्वेच्छड दोहजार तेश्चोबिस में पिछले तीन दसकों में देखा गया है कि भारत की आर्थिक ब्रिद्धी में सेवा छत्र की जो महत्तुपुर भूमिका है, वह बढ़ रहा है, ठेक है, चुकि बित्वर्स दोहजार चोबिस में भारत की अर्थिव्योस्था में लगभग 55% यानि कि 55% का योगदान देने वाला यह छत्र नितिगत सुधारो बेहतर आधार्भू सन्रचना सेवा छत्र के बारे में और लाजिस्टिक्स के कारण बहुत ही विकास कर रहा है, जो डीपी में इनका योगदान 55% है और यह भारत सरकार का जो नितिगत सुधार है, बेहतर जो बुनियादी सन्रचना है, एवं जो लाजिस्टिक्स हैं, जो ब्यापारी गतिविदियां हैं, यह बुनियादी सुधार के कारण यह बहुत ही तेजी से विकास कर रहा है, इसके साथ साथ जो ऑनलाइन भुक्तान सिस्टम, ई-कॉमर्स और मनुरंजन प्लेटफॉर्म, सहित विभिन डिजिटल सेवा रहा है, ठीक है, अब हम लोग बात करेंगे, कि जो आर्थिक सरविच्छड 2023-24 जो सरकार का रहा है, इसमें यह बताया गया कि जो सकल मुल्य वर्धन है, जो जीविये है, ग्रास बैलू एड़, ठीक है, ग्रास बैलू एड़ेड में आप देखेंगे, कि 7.6%, 7.6% की ब्रिद्धी के साथ, सेवा छेतर का योगदान रहा है, ठीक है, और यह आर्थिक सरविच्छड के मुख्य पहलू है, ठीक है, सेवा छेतर आपको पता है कि जो परेटन से संबंधी चीजे हैं, बित एवं भंडार परिवहन जैसी समस्या, जो चीजे संबंधी हैं, एवं उसके साथ साथ आप देखेंगे होटल, रेस्टूरेंट, प्यापारी, गतिवीदिया, इन सारे कारियों को सेवा छेतर के अंतरगरत ही रखा जाता है, तो जो संभावनाएं हैं, भारत के पास जो प्रमुक संभावनाएं हैं, कि सेवा छेतर का विकास कैसे ही कि जा सकता है, जैसे आप परेटन के दिरिष्टी कोड से बात करें, यदि आप परेटन के दिरिष्टी कोड से बात करें, तो भारत में यह एक परेटन के विकास के लिए एक प्रमुक संभावना के रूप में व्यक्त किया जा रहा है, कि भारत में रोजगार में लगभग ल उगदान परेटन छेत्र का भी है और रोजगार स्रिजन के प्रमुक संभावित स्रोत की रूप में सामने आया है यह चेत्र और इसमें आपको पता है यह परेटन में जो बिरासकियों धार्मिक परेटन के दायरे में आते हैं इसके लिए सरकार ट्रिवल एजेंट तमाम सारी कारियों को बढ़ावा दे करके इस छेत्र का विकास कर सकता है सरकार इसके साथ साथ सेवा छेत्र के विकास के दिरिष्टी कोड से जो बिमानन छेत्र है एवियेशन सेक्टर है जो बिमानन छेत्र है यह भी एक महत्तपुर छेत्र है चुकि एक ऐसा छेत्र है जहां पर प्रियोजनाओं के माध्यम से बढ़ी हुई छम्ता से प्रेडित है और तो भारत सरकार की जो सिवाचत्र को विगास करने की एक ब्रिधी की और जो पढ़ाने की योजनाओं है तो बड़े पैमाने पर एबियेशन सेक्टर भी जो है अपार संभावनाय लेकर सिवाचत्र के विगास से तुपारे कर रहा है इसके साथ आप बित्य और तकनीकी सिवाएं भी देखते हैं जैसे ब्यवसाइक तकनीकी सिवा उच्च कौसल रोजगार ठीक है आप देखेंगे जो उच्च कौसल के लोग हैं वो अपने सिवाओं का सिच्छा से संबंदी सिवाओं का निर देखेंगे आर्चिशियल इंट्लिजेंस के माध्यम से इस उच्च तकनीक के माध्यम से सरकार अपने सिवाओं का सिवाओं का घाट्र चिरे आप चुनोतियों के संदर में आप देखेंगे कि जैसे भारत में क्या है एक कुसल कारेबल की कमी है जिसके वजह से आप देखेंगे कि भारत में कुसल कारेबल की कमी के वजह से जैसे आप देखेंगे कि धिरे धिरे जो डिजिटली करन बढ़ रहा है इसके कारेबल आप देखेंगे तकनीकी प्रगति के साथ तालमिल बनाये रखने के लिए कुसल कारेबल की आवस्ता होती है जो कि आप देखेंगे कि ऐसे कौसल रखने वाले कामगारों की उपलब्दुता में कमी पाई गई है भारत में खास कर तो इसलिए ये सब चुनोतियां बड़ी हुई है इसके साथ साथ आप देखेंगे कि भारत में सिवाच्त्र के विकास है तुछ चुनोतियां और भी हैं वह ये हैं कि जो जटिल बिन्यामक धाचा है जो सरकारी तंत्र का जो जटिल बिन्यामक धाचा है आप देखेंगे कि जियस्टी का सरली करण अभी भी कठिन है बहुत ही सरल नहीं है तो ये भी एक सिवाच्त्र में चुनोती है और सरकार के दौरा तमाम प्रकार के योजनाय भी सिवाच्त्र को बढ़ाने के लिए शुरू किया गया जिसे स्टार्ट अप इंडिया और रियल इस्टेट में जो भी ऐसे अधिनियम है जो पूरी तरीके से अनुकूल कारोबा की दिशा में कि प्रकति नहीं कर पाते हैं जिसके लिए सरकार को यहां पर कानुन भनाकर के सरकार को सभार करने की जरूरत पड़ती है तो ये रहा सेवाच्छत्र के बारे में कि सेवाच्छत्र क्या है और वर्तमान समय में सेवाच्छत्र का योगदान क्या था और सेवाचेत्र के संदर में भारत में क्या-क्या चुनोतियां है और इसके साथ-साथ यहां से जो प्रसनेक और था कि चुनोतियों के साथ-साथ भारत में कौन-कौन से चेत्र में संभावनाएं हैं सेवाचेत्र का विकास करने के लिए जो महत्तपूर है तो इस प्रकार इस